लाल सागर यानि पानी की वो सक्री सी पट्टी जो अफ्रीका और एशिया महाद्यूपो के बीच मौजूद है लाल सागर मिस्र सूडान और इरीट्रिया के तटो को साओधी अरब और यमन के तटो से अलग करता है इसके पूर्वी तट पर साओधी अरब और यमन देश हैं जबकि पस्चमी तट पर मिस्र सूडान इरीट्रिया और जिबूती है लाल सागर जो कल तक घंदा पानी के लिए समंदर का सबसे सुरक्षित और महतुकून रास्ता हुआ करता था वो अब हूतीवी द्रोहियों के हमलों से दहशत की सुनामी जेल रहा है इसराइल और हमास की जंग के शुरू होने के बाद से ही यमन के हूतीवी द्रोही ना सिर्फ इसराइली व्यापारिक जहाजों को लाल सागर में निशाना बना रहे हैं बलकि इसराइल को सपोर्ट करने वाले पश्चमी देशों के जहाजों पर भी मिसाइल और ड्रोन हमले लगातार कर रहे हैं हालात ये हो चुके हैं कि अमेरिका और बिटेन की सेनाए मिलकर भी लाल सागर में भूती विद्रोहीों को रोक पाने में नाकाम साबित हुई हैं अक्टूबर दो हजार तेईस से अब तक हूती विद्रोही कम से कम सौ बार लाल सागर में जहाजों पर हमले कर चुके हैं। पूती विद्रोही के हमलों से बचने के लिए ही सेक्डो कमर्शल जहाज दक्षिन अफरीका के आसपास जाने के अपने रास्ते को बदल रहे हैं। हूती विद्रोहियों के निशाने पर कारोबारी जहाज हैं और ज्यादतर हमले लाल सागर में किये हैं जिसमें शिपिंग कमपनियों की नींद उड़ गई है। लाल सागर में समुद्र के भीतर हूती विद्रोहियों ने फिदाईन हमलावरों की एक अलग ही दुनिया बना रखी है। पातरनाक UUV यानि Unmanned Undersea Vehicles हैं जो पानी के भीतर बड़ी खामोशी से किसी भी कमर्शल जहाज के करीब पहुचकर धमाका कर सकते हैं। ऐसे में हूती की ताकत आस्मानी ड्रोन और समुद्र के भीतर मानावरहित पंडुब्यों की वज़ा से काफी बढ़ गई है। पानी के भीतर UUV की वज़ा से अब एक बड़ा खत्रा लाल सागर में कमर्शल जहाजों पर मनरा रहा है और लाल सागर में संगर्श के तेज होने की आशंका काफी गहरा गई है। अब आपको बताते हैं कि हूती की इन UUV यानी Unmanned Undersea Vehicles यानी मानावरहित पंडुब्य की ताकत और शमता क्या है। हूती के ये समुद्र के भीतर चलने वाले ड्रोन्स भले ही किसी पंडुब्य की तरह घातक नहीं है। लेकिन ये समुद्र के भीतर और जमीन के ऊपर भयानक नुक्सान करने में सक्षम है। लाल सागर के भीतर कोईलिशन फोर्सिस के सामने सबसे बड़ी चुनौती ये हो गई है कि इस तरह के ड्रोन्स के अचानक हमलों से बचा कैसे जाए। एक बार फिर से पश्चिमी देशों को अपनी नेवी की सुरक्षात्मक रननीती और तकनीकी का फिर से गहराई से निरिक्षन और मन्थन करना होगा। क्योंकि हूती के अंडर सी अन्मैंड वीकल्स लाल सागर के भीतर दूर तक मार करने में सक्षम हैं। इन्हें अटैक करने के लिए किसी इनसान या ड्राइवर या फोर्स की जरूरत नहीं। हाला कि हूती के इन अंडर सी वीकल्स की शमता पर कोई रिपोर्ट नहीं आई है। लेकिन ये मिलिटरी सब्मरीन्स की ही तरहा पानी में बड़ा हमला करने की ताकत रखते हैं। ये UUV अपने साथ में माइन्स, बम, टॉर्पीडो और विस्फोटक ले जा सकते हैं, जो कि किसी भी जहाज को बड़ा नुक्सान पहुँचा सकते हैं। ऐसे में समुद्र के भीतर से निकली इस नई चुनौती और खत्रे से निपटने के लिए दुनिया भर की नेवी सेनाव को जंग लड़ने के तरीके में भारी बदलाव करने होंगे। क्योंकि इन UUV को टारगेट पर पहुँचने से पहले डेटेक्ट करना और नश्ट करना बड़ी चुनौती होगी। ये दूसरे मिलिटरी ड्रोन्स की तरहा समुद्र के भीतर टारगेट गाइडेंस से लेस नहीं होते हैं। इसके बावजूद जमीन और आस्मान से खत्रे को तुरंद भापने और जवाब देने वाली नेवी सेनाओ को समुद्र के भीतर इन खूफिया UUV को पहचानना और पलटवार करना आसान नहीं होता है। सोनार सिस्टम और अंडर सी सर्विलेंस सिस्टम से भी इनको ट्रैक करना आसान नहीं है। ये दबे पाव हमला करेंगे, नश्ट भी हो गए तो हूती का कोई नुकसान नहीं। नश्ट होने के पहले किसी बड़े कमर्शल जहाज को एक बड़ा घाव दे देंगे। लाल सागर में कमर्शल जहाजों को नुकसान पहुचाना ही इनका मकसद है। भूती की कोशिश है कि लाल सागर पर इस कदर दहशत फैला दी जाए कि कारोबारी जहाज वहां से गुजरना बंद कर दें। दरसल लाल सागर दुनिया भर के सबसे महतुकून समुद्री रास्तों में से एक है। स्वेज नहर घुमध्य सागर को लाल सागर से जोडती है। स्वेज नहर से ही हर साल 17,000 जहाज गुजरते हैं। 12 फीजदी सालाना वैश्विक कारोबार लाल सागर से ही होता है। लाल सागर से 10 खरब डॉलर के सामान का आयात निर्यात होता है। अकेले भारत का स्वेज नहर और लाल सागर के रास्ते करीब 200 अरब डॉलर का कारोबार होता है। लेकिन लाल सागर में समुद्र के भीतर से निकलते इस नए खत्रे से ग्लोबल सप्लाई चेन बाधित हो सकती है जिस वजह से क्रूड ओयल और दूसरे जरूरी उत्पादों के दाम बढ़ सकते हैं और फिर नतीज तन महंगाई भी बढ़ेगी वैश्वी कर्थ व्यवस्ता पर असर भी पड़ेगा क्योंकि लाल सागर में जहाजों के लंबा रास्ता लेने की वजह से हर जहाज को दस दिन अधिक सफर करना पड़ेगा इससे कंपनियों पर आर्थिक बोज बढ़ेगा बड़ी बात ये है कि अधिकतर बीमा कंपनियों ने लाल सागर से गुजरने वाले जहाजों को बीमा देने से मना कर दिया है अब चलते चलते आपको फिर बता दे कि हूती विद्रोही दरसल यमन के अलब संक्यत शिया जैदी समुदाय का एक गुरूप है साल 1990 में ततकालीन राशुपती अली अब्दुल्ला साले के भरष्टाचार के खिलाफ लडाई के लिए हूती गुरूप का गठन किया गया था कहा जाता है कि हूती विद्रोहीों को इरान का समर्थन हासिल है हूती विद्रोही अमेरिका और इस्राइल को अपना दुश्मन मानते हैं किया जाता है कि I